आप लोग जानते हैं कि Gita 18 अध्यायों का ग्रंथ है जिसमें 700 श्लोक हैं और Gita का प्रारंभ जो है विषाद योग से शुरू होता है। विषाद कहते हैं निराशा को, अवसाद, डिप्रेस हो जाना। अर्जुन क्योंकि डिप्रेस हो गया था और कृष्ण भगवान के विचारों से उसको एक नई शक्ति मिली और उसकी वीरता जागी, तो इसलिए Gita को कहा जाता है कि विषाद को प्रसाद में, प्रसन्नता में, नई शक्ति में भर देने का नाम Gita है। कायरता को वीरता में बदलने का नाम Gita है। मरण धर्मा को अमृत का संदेश जहां से मिलता है उस ग्रंथ का नाम Gita है। माना जाना चाहिए कि अगर पूरी दुनिया में गंगा एक है, हिमालय एक है, तो Gita भी पूरी दुनिया में एक ही है, दूसरी Gita है ही नहीं। Gita जीवन का संगीत है, हम सबको जीना सिखाती है और हमारे अंदर उस शक्ति को उद्भव करती है जहां यह सिखाया गया है कि तुम शरीर बदलेगा लेकिन तुम रहते हो, तुम्हारी आत्मा कटती मरती जलती नहीं है। अमरता का संदेश जहां से आता, नैनम छिंदंती शस्त्राणि नैनम दहति पावका, ये संदेश Gita का है। इसी का प्रभाव रहा कि हमारे देश को आजाद कराने वाले क्रांतिकारी लोग Gita से बहुत प्रभावित रहे। Gita में कर्म योग को बहुत महत्व दिया गया है और कहा गया है कि प्रत्येक व्यक्ति को कर्मशील बनकर जीना चाहिए और अपना कर्तव्य और अपना फर्ज निभाने में कभी पीछे नहीं हटना चाहिए। कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। Gita में यह भी कहा गया है कि आप स्वयं का उद्धार स्वयं कीजिए, तुम्हारे लिए कोई चमत्कार करने आएगा ऐसा कभी नहीं होगा। आप ही अपने जीवन के लिए चमत्कार कर सकते हैं। आपके विचारों में वो शक्ति होनी चाहिए कि आप अपने आप को सदैव सकारात्मक बनाए रखें, नकारात्मक नहीं, नेगेटिव अप्रोच नहीं होनी चाहिए। उद्धरेत आत्मना आत्मानम न आत्मानम अवसादयेत। अपना उद्धार स्वयं करो, क्योंकि हम अपने विचारों से खुद को ही पीछे धकेलने लग जाते हैं। Gita ये कहती है कि आप ही अपने मित्र हो और आप ही अपने शत्रु हो। जब आप खुद के साथ शत्रुता जैसा व्यवहार करने लग जाते हैं, दुश्मनों जैसा व्यवहार करने लग जाते हैं, तब आपका विकास रुकता है। मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं आगे जा नहीं सकता, मेरा साथ देने वाला कोई नहीं है, मेरा परिवार ठीक नहीं, मेरी दशा ठीक नहीं है, मेरा वक्त ठीक नहीं है, मुझे कोई पसंद नहीं करता, मेरे साथ हमेशा बुरा ही हुआ। बहुत तरह के इस तरह के विचार जब व्यक्ति के अंदर आने लगते हैं तो समझ लीजिए कि वो खुद का दुश्मन बनकर बैठ गया। उठना चाहता है, आगे बढ़ना चाहता है, लेकिन उसकी निराशा ही उसको रोक देती है। इसलिए सभी को इस बात को ध्यान रखना चाहिए कि खुद के दुश्मन ना बने। और दुनिया आपको हंसेगी, दुनिया मजाक उड़ाएगी, दुनिया आपको आलोचना करके आपकी मुस्कुराहट के दिए को भी बुझाने की चेष्टा करेगी, लेकिन जो आदमी प्रत्येक तरह की विषमताओं के बीच भी हिम्मत से खड़ा रहता है, मुस्कुराता रहता है, किसी बात से न डरता न घबराता, दुनिया में राज करने का और सिर उठाकर जीने का हक उसे मिला करता है। तो वो शक्ति आपको अपने अंदर खुद पैदा करनी होती है। Gita में इस बात को बहुत बल दिया गया है कि कभी भी अपने आप को दीनहीन मत बनाओ, और अगर कभी दीनता हीनता के विचार आए तो खुद को खुद समझाओ। माँ-बाप की भी बड़ी भारी जिम्मेदारी होती है। जिम्मेदारी होती है कि अपने बच्चों को वो प्रेरणा दें जिससे बच्चे डरपोक न बने। भारत देश भरत के नाम से भी जाना जाता है। शकुंतला का बेटा महाराजा बना, लेकिन जब छोटा था तो शेर के बच्चों के दांत गिन करके खेला करता था। और शेरनी अगर उसके बच्चे के पास कोई आ जाए तो फाड़ के खा जाती है। आप सोचिए कि क्या बहादुरी रही होगी। मुझे छत्रपति शिवाजी का उदाहरण याद आता है। छोटे थे तो शिवाजी के जो पिताजी थे वो आदिल शाह के दरबार में मनसबदार होते थे, और शिवाजी जो है छोटे थे।
तो जीजाबाई पति के साथ वहां नहीं रहती थी, अपने बेटे को अपने साथ अलग लेकर रहने लगी। जब पति आए और आकर बोले कि इसको उधर भेजो, मेरे साथ आए, तो क्या कहती थी कि मैं अपने बेटे को वहां नहीं ले जाऊंगी, वहां ये कोर्निश करना सीखेगा, मतलब गुलामी की आदत पड़ जाएगी, झुकने की आदत पड़ जाएगी। उनके सामने ये झुक झुक करके अगर अभी से बैठने लग गया, सिर झुकाने लगा उनके आगे, तो कभी सिर उठा के खड़ा नहीं हो सकेगा। ये दुनिया में अत्याचारी और गुलाम बनाने वालों को गुलाम बनाने के लिए आया है, उनके सामने तनकर खड़े होने के लिए आया है। मैं अपने बेटे को वीर बनाना चाहती हूं, मैं उसको कायर नहीं बनाना चाहती, नौकर जैसा व्यवहार नहीं करना चाहिए मेरा बच्चा, मैं यहां रखूंगी उसको। मां का प्रभाव था ना, मां ने पहले ही ऐसा सिखाना शुरू किया कि ये गुलामी वाली आदत नहीं डाल लेना अपने अंदर। पिता ने बोला भी कि मैं वहां हूं तो मैं अच्छे ओहदे पर हूं, शान से रहता हूं। उन्होंने कहा लेकिन मैं अपने बेटे को कुछ अलग रूप में देखना चाहती हूं। माता पिता जब अपने बच्चों को संस्कार देते हैं ना और घर का वातावरण बनाते हैं, उनके अंदर वीरता जागती है। राजा रणजीत सिंह का उदाहरण याद कीजिए, अपने पिता के साथ एक जौहरी के दुकान में गए थे वो, और एक हीरा पसंद कर लिया। बच्चे ने हीरा उठा के हाथ में लिया, पिता ने रखवा दिया, रखो यहीं, इतना छोटा हीरा पहनने के लिए तू नहीं आया। एक दिन वो स्थिति आनी चाहिए कि कोहिनूर तेरी पगड़ी में सजना चाहिए, पूरी दुनिया देख सके कि ये रणजीत सिंह है। और उसने किया, ये गौरव प्राप्त हुआ उनको, राजा रणजीत सिंह के पगड़ी में कोहिनूर सजा। मां बाप अगर बच्चे के अंदर संस्कार देंगे, जिम्मेदारी बहुत होती है। इसलिए Gita घर में होनी चाहिए, Gita की शक्ति होनी चाहिए आपके घर में। हमारे देश में कोर्ट में Gita पर हाथ रखकर कसम खाने की परंपरा रही है, अब थोड़े टाइम से बंद कर दी गई है। बंद क्या, अपनी मर्जी।
लेकिन आपसे निवेदन करना चाहता हूं, जिस ग्रंथ को देखकर सिर झुकाया जा सकता है और जिसको देखकर कसम खाई जा सकती है, उसके आगे माथा झुकाने के साथ साथ कोशिश कीजिए वो माथे में भी बैठे, क्योंकि हम अपने ग्रंथों के प्रति अपना आदर तो व्यक्त करें, लेकिन ग्रंथ में जो संदेश है जब वो दिल में उतरता है तो फिर जिंदगी बनती है, तब जीवन कुछ अद्भुत होता है। तो वेदों में यह कहा गया है, अनुव्रत पितु पुत्रो मात्रा भवति सम्मनः जाया पत्ते मधुमतीम वाचम बत्तु शांतिवाम। तुम्हारा घर जिसमें तुम रहते हो, महत्वपूर्ण बात होनी चाहिए कि पिता तो फर्ज पूरा करे, लेकिन बेटे का भी फर्ज है कि पिता के अनुव्रत हो जाए। अनुव्रत मतलब पिता के महान संस्कारों को, परंपराओं को जिंदा रखने वाला बने। ये हमारी कुल की परंपरा है। मतलब माता पिता के धन का वारिस तो बेटा बनता है, लेकिन उसके धर्म का वारिस भी बनना चाहिए, उसकी परंपराओं को भी जिंदा करने वाला बनना चाहिए, उन चीजों का भी वारिस बने वो कि माता पिता जिन ऊंची परंपराओं को, जिन अच्छी चीजों को निभाते रहे हैं, वो मेरे जीवन में भी आए। और देखिए कि हमारे स्कूल कॉलेजों में तो केवल वो कोर्स पूरा करा दिया जाता है, क्योंकि प्रोफेसर या स्कूल टीचर उसकी तो कोशिश यही रहती है कि हम बस अपना कोर्स पूरा कराएं, संस्कार देने का काम कौन करेगा, मॉरल एजुकेशन कौन देगा, नैतिकता कौन सिखाएगा, बड़ों का आदर करना कौन सिखाएगा। ये जिम्मेदारी माता पिता की है। घर में ट्यूटर रख देने से बात नहीं बनेगी। किराए का ट्यूटर आएगा, वो आपके बच्चे को कोई संस्कार नहीं देगा। और किराए का ट्यूटर रखो या किराए का प्रीचर रखो, बात नहीं बनेगी। बात तो आपसे बनेगी। और आपके भी भाषण से बच्चे नहीं सीखते, आपको देखकर बच्चे सीखते हैं। आपके घर का वातावरण बच्चे को सिखाता है। इसलिए अगर आप ये चाहते हैं कि आपके बच्चे बड़ों का आदर करें, तो कोशिश कीजिए कि आप घर के अंदर वो आदर देने वाली परंपरा होनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात तो ये, कोई मिलने भी आ जाए तो जैसे अदब से उसका स्वागत करें और अदब से उसे छोड़ने के लिए बाहर जाएं, तो बाहर छोड़ने के बाद उसके बारे में बुरी भली बात नहीं कहनी चाहिए, क्योंकि जैसे छोड़ के आते हैं उसके बाद उसके बारे में कोई ना कोई रिमार्क जरूर दिया जाता है। बच्चे जो है बड़े हैरान होते हैं, अभी तो ये बहुत इज्जत मान कर रहे थे और इतनी देर में उसकी खाल उधेड़ने को लगे हुए हैं।
बस इतनी बात से बहुत बड़ा फर्क पड़ता है। दूसरी बात यह ध्यान रखना कि पति पत्नी की लड़ाई हो जाए तो बच्चों को बीच में मत लाना कभी भी, और न कभी किसी पत्नी को कहना चाहिए, माँ को कहना चाहिए अपने बेटे को बुला के, देख रहे हो तुम्हारे फादर क्या कर रहे हैं, क्या व्यवहार कर रहे हैं। ना पिता कहे कि तुम अपनी माँ को समझाओ ये क्या व्यवहार करती है, ये ऐसी है वैसी है। जब बच्चों के सामने इस तरह बोला जाता है तो बच्चे समझ जाते हैं दोनों हैं क्या, ये आदर करने लायक हैं या नहीं। उनके मन से आपका सम्मान निकल जाता है। मान तो आपको कराना है। और सबसे ज्यादा ध्यान महिलाओं को रखना होता है। अपने बच्चे को बोलना होता है कि पिता से ऐसे बोलोगे और ऐसे नहीं बोलोगे। और अगर हमारी लड़ाई की बात करते हो तो हमारी कोई लड़ाई नहीं है, अपनी अपनी बात कहने का ढंग है हम लोगों के। अगर आप आदर कराएंगे पति का, बच्चे से कहेंगे कि पिता का के सामने कैसे बोलना है, और पिता कहे कि मां के साथ ऐसे नहीं बोल सकते, ऐसे रहो। आप दोनों एक रहेंगे तो आपका बच्चा भी नेक रहेगा। इस बात को जरूर ध्यान में रख लीजिए। इसलिए वेदों में यह कहा, अनुव्रत है पितु पुत्रो मात्रा भवति सम्मना। मां के हृदय की भावनाओं को समझने वाला हो बच्चा। जाया पत्ते मधुमतीम वाचम वत्तु शांतिवाम। पति और पत्नी भी आपस में बातचीत करें तो शांति देने वाली बात हो, मधुर तो हो, एक दूसरे के दिल को ठंडक पहुंचाएं। क्योंकि जब आपके घर में प्रेम का वातावरण होता है तो आपके घर में स्वर्ग उतरता है, और जब आपके घर में कलह कलेश होती है तो आपके घर की लक्ष्मी भी रूठने लग जाती है। अपने घर की लक्ष्मी को और अपने घर की बरकत को टूटने मत दो, क्योंकि जितना मेल रहेगा उतना ही माल भी रहेगा। इसलिए मेल बनाओ। हर बात को नाक का सवाल मत बनाइए और जिद पालने की आदत मत छोड़ो, होनी नहीं चाहिए। अंडरस्टैंडिंग रहे, एडजस्टमेंट रहे, ईगो प्रॉब्लम हो नहीं तो घर में सुख शांति आती है ना। तो विचार करिए, यहां बैठे ना, यहां से कुछ तो लेकर जाओ। मन में इस बात को भी विचार कीजिए कि हर व्यक्ति को, खासतौर से महिलाओं की बात चली तो मैं उनको कहना चाहूंगा कि अपनी बहू का पक्ष ज्यादा लो, बेटे का कम, क्योंकि बेटा तो आपका है और वो आपका ही रहेगा, और अगर बहू भी आपकी हो गई तो फिर राज आपका ही रहेगा, नहीं तो अब आप सताओगे तो बाद में वही बहू गिन गिन के बदले लेगी, क्योंकि आपका राज ज्यादा देर तक रहेगा ऐसा तो है नहीं, बाद में तो राज पलटता ही है। तो थोड़ा सा अपने आप को व्यवस्थित कर लीजिए। और Gita में जैसे मैंने आपसे कहा कि अपना उद्धार स्वयं करो, अपने विचारों को सकारात्मक बनो और खुद के दुश्मन मत बनो। ये संदेश तो है ही, एक बहुत बड़ा संदेश और है, योग कर्म सुकौशलम। कर्मों को इतनी कुशलता से करने वाले बनो कि प्रत्येक कर्म तुम्हारी पहचान बने। आप कुछ भी करते हैं वह कर्म आपका सिग्नेचर होता है, वो आपका हस्ताक्षर होता है, वो आपकी पहचान होता है। पता लगना चाहिए ये इसने किया है, और इसने किया तो इसका मतलब है कि इसमें उसकी पहचान है। कोई भी काम आपके जिम्मे आए उसे इतनी खूबी से करके दिखाइए कि दूसरा भी कह सके इसके काम करने का ढंग ही अलग है। और अगर आपको बेगार टालने की आदत पड़ जाए तो पहले से और खराब करते चले जाओगे, और अगर बेहतर करने की आदत पड़ जाए तो हर बार आपकी कोशिश होगी पहले से और बेहतर मैंने करना है, और जिसको बेहतर करना आ गया बस बेहतर जिंदगी जीना भी उसी को आ गया। हर दिन नई चेंज लाओ अपने अंदर, बात करने का ढंग थोड़ा नया करिए, पहले से बेहतर कीजिए, उठने बैठने का, अपनी मुस्कुराहट में अंतर लाइए, पहले से और ज्यादा अच्छी बनाइए। मिलते समय भी पूरी कोशिश कीजिए जिससे आप बात करते हैं जान पड़ जाए। और खास बात आपसे ये कहूंगा, जिस घर में बैठकर पूजा पाठ होता है ना, वाणी का पाठ होता है, जहां नाम जपा जाता है, जिस घर में सत्कर्म होता है और जहां पर दान पुण्य होता है, सौभाग्य उस घर में आता जरूर है। कितनी भी परीक्षाएं उनकी होती रहे, वो लोग टूटा नहीं करते। वो अगर टूट भी जाएं तो टूटकर बिखरा नहीं करते, फिर से खड़े होते हैं और नई शक्ति के साथ खड़े होते हैं। तो अपने पाठ पूजा का नियम बना लीजिए। सुबह आपको सिखाया गया था कि हर व्यक्ति को अपनी लाइफ में एक डिसिप्लिन अपनाना है, हर व्यक्ति को अपनी जिंदगी में अपनी भक्ति का नियम दृढ़ करना है, हर व्यक्ति को योजना बनाकर planning करके जिंदगी जीने की आदत करनी चाहिए। यहां तक कि अगले दिन के लिए भी आप पहले दिन तैयारी करके सोइए।
और हर एक आदमी को अपना जीवन प्रबंधन, लाइफ मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट, आप बिजनेस मैनेजमेंट तो सीख ही रहे हैं, ये प्रबंधन अगर आपको आ गया तो फिर आपकी जिंदगी कीमती बनती है। और ये तब होगा जब आप थोड़ी देर के लिए वक्त निकालकर अकेले बैठा करें। और जब अकेले बैठते हैं तो उस समय थोड़ी देर के लिए अपना फोन भी चुप कर लिया करें, अपनी डायरी लें और उसके बाद में आगे लिखें कि मैं अपनी जिंदगी में क्या चाहता हूं, अपनी जिंदगी से क्या चाहता हूं, अपनी जिंदगी को कहां देखना चाहता हूं, कैसी सेहत, कैसा धन, कैसा परिवार का वातावरण, क्या सफलता पाना चाहता हूं, मेरे अपने सपने क्या हैं, मेरी अपनी कमजोरियां क्या हैं, मैं किस तरह से अपने को संभाल सकता हूं, मैंने कैसे शुरुआत करनी चाहिए, मेरे टाइम को कौन खा जाता है, मेरे टाइम का उपयोग कैसे होना चाहिए, सब कुछ लिखें और नए संकल्प लेकर के आप शुरुआत करिए। और मैं आपको कहता हूं, अगर आप एकांत में बैठकर अपने बारे में थोड़ा सा भी लिखोगे और नया संकल्प करोगे, आपकी जिंदगी में जरूर बेहतरीन परिवर्तन आएगा।
झुग्गी झोपड़ियों में सिसक रहे निर्धन बेसहारा बच्चों के लिए प्रगति की सोच रखने वाले, इनके सपनों को साकार करने के लिए इन बच्चों की ही क्षमताओं को बल देने का संकल्प लेकर चलने वाले परम पूज्य श्री Sudhanshu ji Maharaj एवं Dr Archika दीदी के पावन सानिध्य में बाल कल्याण योजनाओं को Vishwa Jagriti Mission के तहत पिछले कई वर्षों से संचालित किया जा रहा है। इसके लिए पूज्य श्री द्वारा झारखंड के नक्सली प्रभावित आदिवासी क्षेत्रों रुक्का खूंटी में निर्धन बच्चों के संपूर्ण विकास के उद्देश्य से पिछले कई वर्षों से स्कूल चलाए जा रहे हैं। बच्चे समाज और देश का भविष्य है। इनके उत्थान के लिए यदि आप भी बाल विकास योजनाओं में अपना सहयोग देना चाहते हैं तो ऑनलाइन डोनेशन के लिए लॉगिन करें www.vishwajagritimission.org।